हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आज हम शुरू करते हैं विलियम वर्ड्सवर्थ की बहुत ही खूबसूरत पोएम जिसका नाम है Lines Written in Early Spring, जिसका मतलब होता है कि बसंत ऋतु जैसे ही शुरू होती है उस वक्त ये लाइनें लिखी गई हैं। इस पोएम में विलियम वर्ड्सवर्थ ने कहा है कि इंसान ने इंसान को क्या बना दिया, मतलब एक इंसान ने दूसरे इंसान को मतलब, अ, सिर्फ डिस्ट्रक्शन करना सिखाया और कुदरत को नुकसान पहुंचाना सिखाया है, जबकि यही हमारी जो प्रकृति है, एक ऐसे जो डिप्रेशन में कोई इंसान है या परेशान इंसान है तो उसको सांत्वना और शांति प्रदान करती है। तो बच्चों शुरू करते हैं। विलियम वर्ड्सवर्थ कहते हैं I heard a thousand blended notes, मतलब विलियम वर्ड्सवर्थ बहुत परेशान हैं और वो कुदरत की गोद में जाते हैं और वो कहते हैं कि मैं हजारों संगीत की धुनें वहाँ पर सुनता हूँ। जब मैं कहाँ पहुँचता हूँ, वाइल आ ग्रूव, ग्रूव मानी होता है पेड़ों का झुंड, आई स्टेट रिक्लाइन, जब मैं पेड़ों के बीचों बीच में पहुँचता हूँ या कुदरत की गोद में पहुँचता हूँ। In that sweet mood when pleasant thoughts, और जब मैं कुदरत की गोद में होता हूँ तो मेरा मूड बहुत स्वीट हो जाता है और अच्छे अच्छे ख्यालात आना शुरू होते हो जाते हैं। हाँ, वो अलग बात है कि उन अच्छे अच्छे विचारों के साथ साथ bring sad thoughts to mind, कुछ दुख भरे विचार भी मेरे दिमाग में आते हैं। उसके बाद में पोइट कहते हैं टू हर फेयर वर्क्स, हर मानी यहाँ पर है कुदरत, नेचर, प्रकृति। प्रकृति का जो हर काम होता है बहुत ही फेयर होता है, बहुत अच्छा होता है। Did nature link, प्रकृति ने हर किसी को जोड़ दिया है। किस चीज़ से जोड़ दिया है? The human soul, इंसान की आत्मा को। That through मी रैन, और वो आत्मा किस में गुजरती है? मेरे अंदर है। And much it grieved, grieved मानी दुखी होना, my heart to think, और मेरा दिल जो है वो ये सोचकर बहुत दुखी हो जाता है, what man has made of man, एक इंसान ने इंसान को क्या बना दिया है। मतलब कि कोई भी इंसान प्रकृति में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं रखता, मटेरियलिस्टिक हो चुका है, भौतिकवादी हो चुका है, भौतिक चीज़ों के पीछे पड़ा हुआ है, प्रकृति को इग्नोर कर देता है। वो प्रकृति को इग्नोर कर देता है जो हमें शांति और सांत्वना देती है, जो हमारे लिए अच्छा करती है। लेकिन आज का इंसान प्रकृति में बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं ले रहा। आगे फिर कहते हैं कि आप एक बार प्रकृति में जाकर तो देखिए, आपको पता लगेगा कि थ्रो प्रीमोर्स टफ्ट्स, प्रीमोर्स टफ्ट्स फूलों के छोटे-छोटे फूल, जो छोटे-छोटे फूल हैं वो आपको क्या देते हैं, अलग तरीके की खूबसूरती देते हैं। और वो छोटे छोटे फूल कहाँ आते हैं? In that green bower. Green मानी हरे हरे और बावर मीन्स होता है कुंजों पर, टहनियों पर, पेड़ों पर आते हैं। The periwinkle, periwinkle मानी मतलब आ, ये एक तरीके का फूल होता है। ट्रेल इट्स रैथ, हर टहनी पर खिला हुआ है और ऐसा लग रहा है कि फूलों की माला बन रही है। एंड it's my faith, और मेरा ये पूर्ण विश्वास है that every flower, कि प्रकृति का हर flower enjoy the air its breath, जैसे जैसे हवा चलती है उसकी, उसका आनंद लेता है। हर फूल जो होता है वो बहती हुई हवा का क्या लेता है, आनंद लेता है। आगे देखिए विलियम वर्ड्सवर्थ क्या कहते हैं कि प्रकृति में जितनी भी चीज़ें हैं वो हर प्रकृति का आनंद लेती हैं, जबकि एक इंसान जो होता है प्रकृति के उसके चारों तरफ होती है और इंसान प्रकृति में दिलचस्पी नहीं लेता है। The birds around me hopped and played, मैं देखता हूँ मेरे चारों तरफ बहुत सारी चिड़ियाँ हैं जो कूद रही हैं और खेल रही हैं, वो प्रकृति का आनंद ले रही हैं। Their thoughts I can not measure, और ये चिड़ियाँ इतनी खुश हैं, इतनी विचारमग्न हैं कि मैं ना, मेज़र मानी नाप नहीं सकता, कि मैं उनकी खुशी को नाप नहीं सकता। मतलब ये कहना चाह रहा है कि प्रकृति में चाहे फूल हो चाहे चिड़िया हो, वो सारे के सारे प्रकृति का आनंद लेते हैं। और एक इंसान एक ऐसा क्रिएचर है, अगर प्रकृति के बीच में है तो उसका दिमाग प्रकृति में ना लगकर भौतिक चीज़ों में लगता है, वो प्रकृति का बिल्कुल भी आनंद नहीं लेता है। तो सिर्फ एक मैसेज देना चाहते हैं विलियम वर्ड्सवर्थ कि हमें प्रकृति की ओर लौटना चाहिए और प्रकृति की हर चीज़ का आनंद लेना चाहिए। After that he says what the least motion which they made, least मानी कम से कम, मोशन मानी गति जो वो बनाते हैं, it seemed a thrill of pleasure, एक हल्का सा भी मोशन, एक हल्का भी चलना इन चिड़ियों का, इन जानवरों का, अपने आप में एक आनंद की अनुभूति कराते हैं। थ्रिल मानी रोमांच पैदा करते हैं, प्लेजर मानी खुशी पैदा करते हैं। मतलब चिड़ियों का कूदना, चिड़ियों का खेलना, फूलों का देखना, फूलों का झूमना, ये सब चीज़ें हम लोगों को एक नया रोमांच पैदा करती हैं। आगे कहते हैं कि देखिए अब आते हैं बडिंग पर। बडिंग मानी होती हैं कलियां, ट्विग्स, ट्विग्स मानी टहनियाँ, स्प्रेड आउट their fans, ऐसा लग रहा है कि उन्होंने अपने पंखों को कुदरत की गोद में फैला दिया है। To catch the breezy air, और वो जो टहनियाँ हैं, जो पत्ते हैं, जो कलियों की पंखुड़ियाँ हैं, वो बहती हुई हवा को पकड़ना चाहती हैं, ऐसा लग रहा है।
And I must think, और पोइट कहते हैं जैसा कि मैं समझता हूँ, डू ऑल आई कैन, कि मैं क्या कर सकता हूँ, that there was a pleasure there, कि मैं ऐसा क्या करूँ कि इस आनंद की अनुभूति मुझे जो लग रही है वो ऐसी है जिसको मैं बयां नहीं कर सकता। After that he says if this belief from heaven be sent, और ऐसा माना जाए कि ये सारी चीज़ें अगर स्वर्ग से भेजी गई हैं, if such be nature's holy plan, तो कुदरत ने एक पवित्र प्लान बना लिया है, कुदरत ने एक पवित्र योजना बनाई है। Have I not reason to lament, तो क्या मेरे पास एक कोई रियल तर्क नहीं है कि मैं दुख मनाऊं। What man has made of man, कि इंसान ने इंसान को क्या बना दिया है, कि इंसान बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं ले रहा कुदरत में, वो सिर्फ क्या हो चुका है, भौतिकवादी हो चुका है। तो इस तरह से ये आपकी पोएम पूरी हो जाती है बच्चों। Thank you, thank you very much.